Hello everyone, welcome to the channel and in this video we will understand why expensive stocks may become more expensive. तो पहले हम यह सबरते हैं कि यहाँ पे expensive का मिनिंग क्या होता है। Let's say expensive वो चीज है जो हम बहुत ज्यादा पैसा खर्च करकर हमको कम quantity में मिलता हो। उसी तरह expensive stocks को यही तरह consider कर सकते हैं। बहुत ज्यादा पैसे इंवेस्ट करकर हमको number of shares बहुत कम मिलता है। तो वो हो गया हम हमारे लिए expensive stock। अब ऐसा बिल्कुल जरूरी नहीं है कि अगर आज हम कोई expensive stock purchase कर रहा है तो 10 साल के बाद उसकी value बहुत exponentially increase हो जाएगी। अगले 5 या 10 सालों में हमारी economy बहुत ही तेजी से increase होने वाली है तो इसी लिए हमको stock purchase करने में बहुत ध्यान रखना चाहिए और यह opportunity miss नहीं करनी चाहिए। यहाँ पर हमने दो examples लिया है एक है MRF और दूसरा है Aisher Motors पिछले 10 सालों में अगर हम compare करें दोनों की share price में तो बहुत ही exponentially increase हुआ है अब यह समगते है कि कौन से stocks हमको buy करने चाहिए कौन से expensive stocks हमको buy करने चाहिए तो उसके लिए मैं हमने पहले एक वीडियो बनाया था Nifty 50 के उपर कि large companies को government क्यों ज्यादा benefit देती है तो हमको first priority Nifty 50 को देना चाहिए और जो second priority है वो उसको देना चाहिए monopoly market को इसी के example में हमने दिया है कि Pidilite and Jubiland Foodworks Pidilite वो company है जो Favical, Dr. Fixit को own करती है और Sweden Foodworks जो है उसका वो Domino's India को handle करती है तो उसके बहुत ही ज्यादा potentials है और इन दोनों companies के competitors बहुत कम है तो हमारे जो profit के chances है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाते है मैं सिफ आपको एक advice देना चाता हूँ कि don't time the market and go for minimum 5 years इसका यह मतलब निकलता है कि कोई भी short term ऐसी situation आती है जहाँ पर market fall down हो सकता है उस situation की wait मत करो क्योंकि market कब तेजी से आगे निकल जाएगा वो हमको पता भी नहीं चलेगा और जो go for minimum 5 years है तो अगर आपको तीन या चार साल में बहुत returns नहीं मिल रहे तो minimum आपको 5 साल तक wait करना चाहिए अगर आपको 5 या 6 सालों में भी return नहीं मिल सकता है तो हम ऐसा consider कर सकते है कि आपकी stock selection में कुछ mistake हुई है अगर आपको investment advice चाहिए तो आप हमको contact कर सकते है anujbora.investingatgmail.com thank you for watching and I will see you in the next one